हेलो दोस्तों, आज हम जिस फिल्म की बात करने वाले हैं वह दुनिया की सबसे पहली ऐसी फिल्म थी जिसकी शूटिंग में 46 लोगों की जान गई। सन 1956 में आई फिल्म the Conqueror, जिसे मंगोल शासक चंगेज खान की लव स्टोरी पर फिल्माया गया। बताया जाता है कि यह फिल्म हॉलीवुड के लिए जानलेवा साबित हुई। 1951 से 1955 के बीच अमेरिका में लगातार कई न्यूक्लियर टेस्ट किए जा रहे थे। उन्नीस सौ चौवन से 55 के बीच इस फिल्म की शूटिंग उसी न्यूक्लियर टेस्ट साइट से लगभग 220 किलोमीटर दूर की जा रही थी। न्यूक्लियर साइट से आ रही जहरीली और धूल भरी हवाओं से फिल्म कास्ट के इक्यानवे सदस्यों को कैंसर हो गया, जिनमें से 46 सदस्यों की मौत हो गई। मरने वालों में फिल्म के हीरो, हीरोइन, डायरेक्टर सहित कई लोग थे। इस फिल्म में काम कर रहे actress John Wayne, Susan Hayward, Agnes Moorehead, Pedro Armendáriz, Thomas Gomez, John Hurt और डायरेक्टर Dick Powell, प्रोड्यूसर Howard Hughes आदि लोग सभी कैंसर का शिकार हो गए। फिल्म की शूटिंग साइट पर इतना खतरनाक रेडिएशन था कि शूटिंग देखने आए एक्ट्रेस के परिवार वालों को भी कैंसर हो गया। इस फिल्म को दुनिया की सबसे घटिया फिल्म कहा जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो A2Z Real vid YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपके बीच ऐसे ही वीडियो और लाते रहेंगे।